कि सब्सक्राइब टू मैं चैनल प्रेस तबैल एकन फॉर वाचिंग मैं न्यूव विडियोज अगर फैन्स उने परसनल लाइफ तक ही रखे तो शायद बहुत अच्छा होगा इस परसनल लाइफ को काफी उचाला जा रहा था सोशल मेडिया में और काफी लोग हिमाशी से नाराज थे उसी को लेकर के उमर रियाज में एक रियक्शन दिया था उन्होंने कहा था कि प्लीज परसनल लाइफ में मत चाहे और परसनल लाइफ उन दोनों तक ही सिमित रखे लेकिन अब कुछ इतना जादा हो चुका है कि खुद आसिम को इस पर रेक्ट करना पड़ा है आसिम को यह उसमें फैंस का बहुत बड़ा हात्रा है उन्होंने यह भी कहा है कि मैं हिमानशी के साथ कनेक्ट कर पाया है कोई हिमानशी भी उन्हीं डिफकलिटी से गुज़िए उन्हीं एक्टिविटी से अके अगेंस्ट हमेशा खड़े रहेंगे एक दूसरे को मिचल रिस्पेक भी करता हूँ तो यानि कि जब यह मामला यहां तक पहुंच गया है कि उमर याज के भाई के बाद अब आसिम याज को खुद यह स्टेटमेंट देनी पड़ रही है तो मैं सभी फैंस से कहना चाहूंगा प्लीज आप स्पेस दीजिए आसिम याज को उसकी परसनल लाइफ को लेकर के बुरे भले कमेंट ना कीजिए और आपको आने वाले प्रोजेक्ट के बारे में मैं इस वीडियो बताता रहूँगा उसके टेंशन आप बिल्कुल भी मतले आपको क्या कहना इसके बारे में कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताए वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते अपने नेक्स अपसोड में तब तक के लिए धन्यवाद